Hello everybody, good morning. हम लोग आज सीखने वाले हैं लिस्ट या फिर slice बोल दो या फिर एरे बोल दो। ये एक्चुअली एक data type है प्रोवाइडेड बाय golang। किस चीज़ के लिए? क्योंकि हमको स्टोर करना है लिस्ट ऑफ वैल्यूज। जैसे कि मैंने इधर एक एग्जांपल लिया है, मान लो आपके कॉल क्लास में जो स्टूडेंट्स है उनका अगर हमको नाम इकट्ठा करना है तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग लिस्ट data type use करेंगे। और लिस्ट के अंदर क्या होगा, स्ट्रिंग्स होंगे। तो एक स्ट्रिंग है क्या, ग्रुप ऑफ स्ट्रिंग है, वन टू थ्री। अगर हमको इनको ग्रुप करना है तो हम लोग लेते हैं एरे और एरे डिक्लेयर करते हैं ओपन क्लोज ब्रेस, उसका data type इस तरीके से। वैसे ही अगर हमको चाहिए कि सारे स्टूडेंट्स का एज इकट्ठा करो तो हम लोग किसमें इकट्ठा करेंगे, लिस्ट या slice data type में। तो एरे को हम लोग लिस्ट बोलते हैं, slice बोलते हैं, golang में उसको slice बोलते हैं। और ये वेरिएबल होता है, मान लो मुझे और स्टूडेंट्स की वैल्यू डालनी है तो ये डाल सकते हैं। तो लिस्ट एक्सपांड होते रहता है, it is not fix list या फिर slice, ठीक है। और एक और होता है फिक्स साइज का, उसको बोलते हैं एरे, ठीक है। बट जनरली हम लोग slice यूज करते हैं, ठीक है। तो इसको डिक्लेयर कैसे करते हैं, जैसे कि मैंने बोला अगर स्ट्रिंग डिक्लेयर करना है तो मैं क्या करूंगा, नेम स्ट्रिंग। और अगर ग्रुप ऑफ स्ट्रिंग माने कि slice डिक्लेयर करना है तो मैं क्या करूंगा, या यहाँ पे वापस लिखता हूँ लिस्ट और slice, राइट, कुछ भी आप बोल लो। और बाकी लैंग्वेजेस में इसको एरे बोलते हैं, ठीक है। कोई ये पूछने वाला नहीं है। हम लोग बेस्ट पार्ट ये है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज या सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में आपको थियोरी कुछ कोई नहीं पूछता, आप इसको चाहे जो मर्जी बोलो बट आप काम उससे करवा सकते हो। Array of variable size you can say, ठीक है। अब जाते हैं हम अपने प्रैक्टिकल की तरफ। अब ये हो गया नाम मैंने स्टोर कर दिया। अब अगर ग्रुप ऑफ नाम है तो ओपन क्लोज ब्रेस लिख दो। अब यहाँ पे मुझे स्टूडेंट्स के नाम डालने हैं तो मैं क्या करूँगा, नेम इक्वल टू एक अपेंड उसकी फंक्शनैलिटी है जिसमें मैं बोलूँगा ये मेरा नेम एरे है, उसमें क्या अपेंड कर दो, पहले तो सैम नाम अपेंड कर दो, ठीक है। तो ये ये बोलता है कि ये मेरा कंटेनर है, इसको तुम नेम बोल दो तो कंप्यूटर मेमोरी में ये ऐसे चला जाएगा, कोई तो भी नेम है ऑफ टाइप स्ट्रिंग, और उसमें पहले मैं क्या डालूंगा, अपेंड बोला तो मैंने सैम डाल दिया, तो ये मेमोरी लोकेशन में ये सैम चला गया। अभी वापस से मुझे एक और नाम डालना है, क्योंकि हमको जैसे स्टूडेंट आते जाएंगे हमको उनको इस लिस्ट में डालना है। तो ऑफ फ्रंट हमको पता नहीं सौ स्टूडेंट है या दो सौ या हज़ार है, इसीलिए ये अपेंड फंक्शनैलिटी कि जो भी आए उसको ऐड करते रहो। एंड लुक here, वो रिटर्न करता है ऑफ टाइप, मतलब जो भी टाइप का एरे है, slice है। तो ये टाइप मतलब यहाँ पे मैं अगर स्ट्रिंग दे रहा हूँ तो ये स्ट्रिंग, ठीक है, ये एडवांस में डिक्लेयर करना है। ओके, अब मैंने ये दो आइटम अपेंड कर दिए। अब एक और बार मुझे अगर मान लो इनकी एज भी यहाँ पे डालनी है, देखते हैं होता है क्या, ये क्या बोलता है देखते हैं। Cannot use 12 untyped int constant as a string value in argument to append. Simple भाषा में इनकम्पैटिबल असाइन, मतलब अगर आपने स्ट्रिंग data type का slice डिक्लेयर कर दिया है तो आप उसमें इंटीजर नहीं डाल सकते, ये सिमिलर टाइप के होने चाहिए, ठीक है। तो मैंने ये कर दिया अपेंड। अब मुझे इनको प्रिंट करना है। एक मज़ेदार चीज़ है, अगर प्रिंट करना है एरे वैल्यूज और एनी ऑब्जेक्ट मैं परसेंट भी लूँगा और उसको प्रिंट कर दूंगा, ठीक है। अब देखते हैं ये क्या करता है। सैम और जो इन दोनों को प्रिंट कर दिया। अब नेक्स्ट चीज की तरफ हम आते हैं। ये मैंने कर दिया प्रिंट। अब मुझे चाहिए नेक्स्ट फंक्शनैलिटी जो कि रिमूव एलिमेंट। तो रिमूव एलिमेंट के लिए क्या करते हैं, जैसे कि मान लो ये वैल्यू है, ठीक है, सैम जो और एक और बंदा डाल देते हैं अजय, ठीक है, ये मैंने अजय डाल दिया ये लिस्ट में, मतलब ये नाम डालने के बाद वापस ये लिस्ट को वापस कर दो मुझे रिटर्न, क्योंकि मुझे वो चाहिए। अभी हम ये चाहते हैं कि जो नाम का जो स्टूडेंट है वो कॉलेज से निकल गया, तो मुझे क्या करना है, ये मैंने सैम जो अजय मेरे पास है, कंफ्यूज मत होइए, जब प्रोग्रामिंग में हम लोग देंगे तो इसको डबल कोट में ही देंगे ये स्ट्रिंग्स को। अब इसमें से रिमूव जो, अब जो किस इंडेक्स पे है, इंडेक्स क्या है, अब हम लोग धीरे धीरे एल्गोरिदम इसका तैयार करेंगे कि रिमूव करना है तो क्या करना पड़ेगा। सैम की इंडेक्स क्या है, अगर जीरो से कैलकुलेट करूँ तो जीरो, जो की इंडेक्स वन, अजय की इंडेक्स टू। अब मुझे मैंने ये लिख दिया इसलिए पता है ये कहीं पे भी हो सकता है, तो मैं इसके लिए क्या करूंगा, मैं वन बाय वन ये वैल्यूज को इटरेट करूंगा और जो कि इंडेक्स पता करूंगा कि भाई जो हमारा किधर है उसकी इंडेक्स लाके दो मुझे। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, सैम को पहले जो से कंपेयर करना क्या करना करना पड़ेगा, सैम और हमारी रिप्लेस होने वाली वैल्यू जो इक्वल है या नहीं। तो सैम इक्वल्स जो नहीं, यहाँ पे थी हमारी इंडेक्स जीरो, जो इक्वल्स जो इक्वल है, इक्वल्स को हम लोग जनरली ऐसे प्रोग्रामिंग में लिख देते हैं डबल इक्वल टू है, उसका इंडेक्स वन है, तभी हम लोग क्या करेंगे, स्प्लिट कर देंगे और उसको कॉन्कैट कर देंगे। मतलब कि क्या, पहले ये ये वैल्यूज लो, फिर इसको स्प्लिट कर दो दो वैल्यूज में, जहां पे ये वन इंडेक्स पे ये आया है तो इसका एक एरे बना दो। तो ये क्या होगा, कंप्यूटर इस तरीके से इसको लेगा, इसका एक एरे बना दो, जीरो टू वन का एक एरे बना दो और वन टू टू का एक एरे बना दो और फिर इनको अपेंड कर दो और फाइनल रिजल्ट क्या आएगा, सैम एंड अजय। तो यही हम प्रोग्रामिंग में कैसे करेंगे। तो पहले क्या करना है, find string, find the index, split on that index so that वो जो वाला एलिमेंट रिमूव हो जाए। उसके बाद कॉन्कैट बोथ लिस्ट, राइट। चलो अभी यही लिखते हैं। फाइंड स्ट्रिंग कैसे करेंगे, पहले तो हम लोगों को इसको ट्रैवल करना है। For i equal to zero, i less than length of क्या, नेम मतलब लिस्ट, और i plus plus मतलब कि ये लिस्ट को हम लोगों को एक एक जंप करके ट्रैवल करना है। अब इसमें क्या करेंगे, हम इक्वालिटी चेक करेंगे, current element, find the string and its index. कौन सी स्ट्रिंग फाइंड करनी है, जो। तो ये हम प्रोग्रामिंग में अगर करंट एलिमेंट इक्वल है तो इसको एक फंक्शन दिया है इक्वल फोल्ड, मतलब कि कैपिटल स्मॉल कोई भी हो सीधा कंपेयर कर लो जो के साथ। नेम ऑफ करंट एलिमेंट मतलब अभी अगर हम ट्रैवल कर रहे हैं ये नेम पूरा एरे है, राइट। उसको जीरोथ एलिमेंट चाहिए तो आईथ एलिमेंट उसको बोलेंगे कि जीरो, ये जीरो वन टू ये बढ़ते जाएगा, तो नेम ऑफ आई और इसको दे देंगे जो। अगर ये चीज है तो हम लोग क्या करेंगे, अभी स्प्लिट मारो इसको। स्प्लिट कैसे करेंगे, न्यू एरे ले लो, new array colon equal to मतलब नया एरे बना दो, ठीक है, या फिर वेर int, sorry string. अब इसको स्प्लिट करना है तो हम लोग, मैंने जो बोला जीरो से लेकर वन तक हम लोग स्प्लिट करेंगे, स्प्लिट ऑन दैट इंडेक्स। तो हम लोग शुरू से इसको स्प्लिट करते हैं और उसको डालते हैं new array equal to append. अब नया एरे कैसे बनेगा भाई लोग, नेम ऑफ जीरो कोलन ये index, right. Cannot use zero to I of string in argument to append. ठीक है, हम लोग क्या करेंगे, पार्ट वन ऐसे कर सकते हैं और इसको यहाँ पे को डाल सकते हैं। ये क्या हो गया, we will see it later कि ये एरे बनाए और इस एरे को हमने पूरा यह इसमें डाल दिया। पार्ट टू कैसे बनेगा, मैंने दो टुकड़े बोले थे, पार्ट टू बनेगा आपका नेम और आई लोकेशन पे अगर जो है तो हमें जो को रिमूव करना है तो आई प्लस वन, वन से लेकर लेंथ तक सारे एलिमेंट लेने हैं, तो हम लोग क्या बोलेंगे आई प्लस वन और आगे सारे एलिमेंट ले लो। मैंने यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा है, ठीक है। This is bit complex but इतना भी नहीं है, इंट्यूटिव है। जीरो से लेकर वन एलिमेंट ले लो और वन प्लस वन टू से लेकर सारे एलिमेंट ले लो और इसको नए एरे में अपेंड कर दो और फिर एक फ्लैट स्ट्रिंग बना दो। उसके लिए जैसे कि एरे है, एरे का स्ट्रिंग सेपरेटेड कर दो, कॉमा सेपरेटेड स्ट्रिंग कर दो, ये कर देगा और उसको नए एरे में डाल देंगे। फिर इसको प्रिंट करके देखते हैं, लिखेंगे आफ्टर रिप्लेसिंग। आप प्रैक्टिस करना है कोई भी programming language, without practice it's impossible to learn it. कोई कितना भी सिखा दे आपको वापस प्रैक्टिस करना ही करना है। तो मैंने शुरू से बताता हूँ मैंने क्या किया। मुझे एक लिस्ट दिया था जो कि मैंने ऐसे बनाया था, अपेंड करके एक एक वैल्यू अपेंड करके इसको प्रिंट किया है। उसके बाद मेरा मिशन था I want to remove this Joe string from here. उसके लिए मैं वन बाय वन इसको जंप करूंगा। ये लिस्ट है, इसको तब तक ट्रैवल करो जब तक कि इसका एंड ना हो जाए, उसकी लेंथ तक हमको ट्रैवल करना है। जीरो लोकेशन से हम लोग कंपेयर करेंगे। स्ट्रिंग्स डॉट इक्वल फोल्ड एक स्ट्रिंग कंपैरिजन का फंक्शन है। नेम ऑफ आई मतलब एक स्ट्रिंग ले ली जो कि एरे में थी, एरे की एक एक वैल्यू हमको चेक करनी है। अब नेम ऑफ आई मतलब name of zero location, name of I equal to one मतलब एरे में फर्स्ट लोकेशन में जो वैल्यू है वो आएगी, तो जो इक्वल टू जो हो गया, ये तो इक्वल होगा, यहाँ पे आ जाएगा। तो मुझे क्या करना है अभी, ये एक पार्ट और ये एक पार्ट बनाए। तो मैंने क्या किया, जीरो टू आई पहला पार्ट और I plus one to end तक, ये कोलन के बाद मैंने कुछ नहीं लिखा, मतलब एंड तक, और ये वैल्यू ले ली मैंने न्यू एरे में और उसको प्रिंट कर दिया। अब ये हमारा बिफोर रिप्लेसिंग एरे है और ये हमारा आफ्टर रिप्लेसिंग एरे है। ठीक है, अब सी द मैजिक, ये मेरा एरे था पहले वाला, sorry, before replacing Sam Joe Ajay, after replacing Sam Ajay. और आपको पता है थोड़ा डेकोरेट करना है तो बस इसको प्रिंट एल एन ले लो, यहाँ पे प्रिंट एल एन कर लेंगे सो दैट ये नई लाइन पे आने लगे। ठीक है, before replacing Sam Joe Ajay, after replacing Sam Ajay. ये हो गया मेरा लिस्ट। नेक्स्ट टॉपिक पे जाएंगे जो कि है मैप। मैं मैप के लिए दूसरा लेता हूँ फाइल। मैप data type मैं सिंपल भाषा में आपको बताऊं तो कोई चीज़ अगर फास्ट आपको एक्सेस करनी है तो मैप data type use करते हैं। ठीक है, अब मैप data type हम लोग डेली चीज़ों में यूज करते हैं, जो कि अगर मान लो मुझे टेन थाउजेंड एलिमेंट है, से बहुत सारे एलिमेंट है, इनको अगर एग्जैक्टली मुझे पता चाहिए कि किस इंडेक्स पे वो है, मुझे फास्ट उसको ट्रैवल करना है, तो उसके लिए हम लोग मैप यूज़ करते हैं। जैसे कि फ़ोन बुक है हमारी, फ़ोन बुक हम लोग ट्रैवर्स करते हैं बहुत फास्ट। उसमें क्या करते हैं हम लोग, ये नाम है और उसका फ़ोन नंबर है, ये नाम है और उसका फ़ोन नंबर है। अब मुझे अगर नाम चाहिए नेम टू का फ़ोन नंबर, तो मैं सीधा यहाँ पे नेम टू पे जंप कर पाऊँ, ऐसा मैप data type है फास्ट जंप करने के लिए। ये धीरे धीरे आपको कॉम्प्लेक्सिटी, ये सारी चीज़ें आप प्रोग्रामिंग में थोड़ा और फेमिलियर हो गए, पता चलेगा। तो मैं यहाँ पे यहाँ पे चेक नहीं करूँगा, सीधा यहाँ पे आऊँगा और चेक करूँगा। तो मैप कैसे बनाते हैं, var map मैप ऑफ स्ट्रिंग और इंट मैंने लिख दिया, ठीक है। अब इसको वैल्यूज देनी है, मैप। अब देखिए ये मैंने बस डिक्लेयर किया है, बट इसको प्रोग्रामिंग में कहीं पे वैल्यूज देनी पड़ेगी, कहीं पे इसको ऐसी स्पेस एलोकेट करनी पड़ेगी ऐसे, तो वहाँ पे वो लिख पाए वो सारी चीज़ें और स्टोर कर पाए। तो इसके लिए बोलते हैं वो लोग मेक फंक्शन कि मुझे इसके लिए थोड़ी स्पेस दे दो कंप्यूटर में, कंप्यूटर मेमोरी में। कोलन इक्वल टू की ज़रूरत नहीं, ऊपर डिक्लेयर कर दिया है। अब मुझे वैल्यूज़ देनी है, मैं दूंगा जो, और मैं इसका फ़ोन नंबर 1 2 3 4 5 कुछ तो दे दूंगा। ये हो गया कि मैप, इसमें की है और ये वैल्यू है, तो की वैल्यू पेयर में हम लोग स्टोर करते हैं और ये फास्ट क्यों रिट्रीव कर पाएंगे। अब अगर मुझे जो का नंबर चाहिए तो मैं, आपको याद है हम लोग पहले कैसे करते थे, for I equal to 0, फिर आई लेस देन लेंथ, और फिर अंदर चेक करते थे कि कंपेयर करो। इसमें वो चीज़ नहीं है, इसमें आप फास्ट रिट्रीव कर पाएंगे। ये लिस्ट में था, राइट। मैं ये कंपेयर करके दिखाता हूँ। ये देखो मैंने ये कंपेयर किया था, फिर मुझे जो मिला था, राइट। ये एक एक करके मैं आगे आया था, फिर इसको कंपेयर किया था। इसमें मुझे अभी जो का नंबर प्रिंट करना है, ठीक है। यहाँ पे जो है, यहाँ पे जॉन है, ठीक है। तो ये एक की होती है, ये वैल्यू होती है। आगे एक और बंदा है और वो बंदे का नाम है मान लो सैम। अब मुझे इनको प्रिंट करना है और स्पेसिफिकली मुझको जॉन, जॉन को ही प्रिंट करना है। अब देखिए इधर अगर मुझे जो तक जाना था, जो मेरा फर्स्ट लोकेशन में था 0 1 2 फर्स्ट लोकेशन में था, तो मुझे क्या करना पड़ता था, ये इटरेट करो, उसके बाद इसको कंपेयर करो और वो वैल्यू लो। तो ये थोड़ा डिफिकल्ट था। मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं सीधा F M T dot print F value of phone number of, किसका फोन नंबर, जॉन का, और मैं सीधा इसको प्रिंट कर दूंगा। और वो प्रिंट करने के लिए परसेंट भी आप जनरली सीधा ऑब्जेक्ट प्रिंट करने के लिए ले सकते हैं, to be very general. Map of किसका फोन नंबर लेना है, जॉन। हाँ जी, हो गया है ना आसान, मैंने इटरेट किया यहाँ पे, तो इसको बोलते हैं ओ ऑफ वन एक्सेस, मतलब वन यूनिट में हम लोग सीधा पहुंच सकते हैं। ये एन एक्सेस है, जीरो वन टू, मतलब जितना एरे का लेंथ है, मान लो एन है तो एन टाइम ट्रेवल करके इसमें जाते हैं। तो ये होता है slice, ये होता है मैप। मैप काफ़ी फास्ट होता है। इसमें वैल्यू की वैल्यू पेयर में आती है, ये की होती है और उसके अगेंस्ट ये वैल्यू स्टोर करते हैं। अभी इसको रन करके देखते हैं, क्लियर करते हैं पहला वाला आउटपुट, कंफ्यूज नहीं करता हूँ ज़्यादा। गो रन, इसको मैंने बोला है map underscore demo dot go. अभी ये क्या बोलता है देखते हैं। Syntax error, unexpected map, expecting name. तो ये हो गया क्योंकि मैप ये रिजर्व data type है, मैप ऑब्जेक्ट ऐसे लिख देता हूँ, गया वो एरर, और ये यहीं पे भी यूज कर लेता हूँ क्योंकि ये एक्चुअली मैप डिक्लेयर करने के लिए ये वेरिएबल यूज करते हैं। जितनी एरर आएंगी आप ज़्यादा सीखोगे, ठीक है। Phone number of John nine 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 nine. अब मुझे मान लो ये एक फ़ोन बुक है और I want to search if Sanjay is present in this phone book. Sanjay का नंबर है क्या मुझे अगर देखना है तो ये कितना फास्ट है इधर आप देखिए। अगर आपको ये चीज़ चेक करनी है तो आपको क्या करना है, देखिए मैप ऑब्जेक्ट और ये नाम इधर की में लिखते हैं हम लोग और इसके अगेंस्ट फोन नंबर स्टोर करते हैं। ये मैंने लिख दिया यहाँ पे संजय और इसको मैं कलेक्ट करूंगा वैल्यू और ओके। तो ये क्यों होता है क्या होता है देखते हैं। अब मैं क्या करूंगा, मैंने ये चीजें चेक करी, if okay, okay का मतलब क्या, मान लीजिए ये मैप में संजय अगर स्टोर है तो ये ओके रहेगा और मैं इसको प्रिंटफ में वैल्यू मतलब फोन नंबर ऑफ संजय मैं प्रिंट करूंगा। ओके माने कि बस मुझे ये बता दो मैप में अगर संजय है तो ओके ट्रू हो जाएगा, ठीक है। और इसको मैं प्रिंट कर देना चाहता हूँ और वो नंबर जो है मैं बस देखते हैं अभी क्या होता है।
अब ये वाली चीज प्रिंट हुई नहीं, इफ ओके, क्योंकि ये है ही नहीं, तो मैं प्रिंट करूंगा। मतलब कि आप देखो यहाँ पे उसने देखा मैप ऑफ ऑब्जेक्ट, उसमें संजय मुझे एक्सेस करना है, अगर है तो ओके को ट्रू कर दो और वैल्यू मुझे दे दो। मैं इधर लिख दूंगा F M T dot print L N absent और Sanjay not found in phone book. देखते हैं अभी क्या होता है। क्या लिखा है इसने, Sanjay not found in phone book. थोड़ा सा यहाँ पे प्रिंट एल एन ले लेते हैं, यहाँ पे भी हम लोग प्रिंट एल एन ले लेते हैं, ठीक है। फ़ोन नंबर ऑफ जॉन, ये प्रीवियस आउटपुट है। अब phone number of Sanjay not found in phone book. अब एक और चीज चेक करते हैं कि फ़ोन नंबर ऑफ जॉन है क्या। यहाँ पे मैं जॉन चेक करता हूँ और अगर जॉन है तो जॉन का नंबर हम लोग प्रिंट करेंगे, अगर नहीं है तो इधर John not found in phone book लिख देंगे। फ़ोन नंबर ऑफ जॉन मिल गया। आ, कंफ्यूज नहीं होने चाहिए इसलिए सैम ले लेता हूँ, ठीक है। तो ये सैम अगर है तो सैम को दे दो। तो होगा क्या, वो देखेगा मैप और चेक फॉर सैम, सैम की वैल्यू, और इसको दे दो और ओके भी दे दो। ओके मतलब कि आपको ये मिला है या नहीं मिला है। अगर मिला है तो मुझे उसका नंबर दे दीजिए, नहीं मिला है तो यहाँ पे प्रिंट कर दो कि नहीं है भैया ये वैल्यू, ठीक है। क्या हुआ, ये जॉन ही प्रिंट हो रहा है, सैम क्यों नहीं हुआ, क्या गड़बड़ हुई? See this dot, white dot, that means I didn't save this program. Save करने के बाद वापस गो रन, और मैंने ये सैम का नंबर यहाँ से उठा लिया, right. Thank you, thank you a lot for being with us. तो ये एक और हमारा ट्यूटोरियल था मैप, और मैं काफ़ी आसान भाषा में ये सारी चीज़ें सिखा रहा हूँ। आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, Witty Coder here, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये चैनल पहुंचाइए। हम लोग सभी ट्यूटोरियल सभी लैंग्वेजेस के जावा में लाना चाहते हैं। Thank you, have a great day, see you again.